नमस्कार मेरे पशुपालक भाइयों, देखिए आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसी जानकारी लेकर आया हूं जो कि मुझे आप लोगों से सुनने को मिलता है फील्ड में अपने में कि हमारा पशु चारा कम खाता है। अगर आपका पशु चारा कम खाता है, भूख नहीं लगती है, खुलकर भूख नहीं लगती और अच्छे से चारा नहीं खा पाता, खाता है थोड़ा बहुत खाता है, मन मार के खाता है, लगन के साथ चारा नहीं खाता। अगर आप अपने पशु की भूख बढ़ाना चाहते हैं तो 10 रुपये खर्च करना अपने, और 10 रुपये खर्च करने का मतलब है आप अपने पशु की भूख बढ़ाना, चारा अधिक कैसे खाएगा। आप घर, शायद आप सभी के घर पे ज़्यादातर मिलता होगा, अगर आपके पास नहीं होगा तो 10 रुपये खर्च करके, मात्र 10 रुपये खर्च करके आप किराना की दुकान से लाकर वहाँ से आप लेकर आ सकते हैं। ये प्रोडक्ट है, ये जो दवा है पहली, आप उसे ज्ञावन पशु के लिए नहीं खिलाएंगे। जो आपका दुधारू पशु होगा या फिर खाली पशु होगा या छोटे जानवर होंगे, आप ये दवा उस पशु के लिए इस्तेमाल करेंगे। ज्ञावन पशु के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे मैं आपके लिए आगे इसी वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले जो आपके खाली पशु है, दुधारू है, छोटा पशु है, छोटे जानवर हैं, आप उसके लिए क्या यूज करेंगे। तो देखिए, मात्र 10 रुपये का आप मीठा सोडा, एक सोडा आता है खाना सोडा और एक आता है मीठा सोडा। आपके लिए मीठा सोडा इस्तेमाल करना होगा। मात्र 50 ग्राम की डोज मीठा सोडा अपने पशु के लिए शाम को खिलाएं और सुबह को उसका इतना रिजल्ट मिलेगा, इतना फायदा मिलेगा कि अगले दिन से ही आपका पशु चारा अच्छा खाना शुरू कर देगा। घरेलू उपचार है, सस्ता है और अच्छा है। मात्र 10 रुपये का कम से कम 50 ग्राम आता होगा। 50 ग्राम की डोज आपके लिए शाम को दे देनी है अपने पशु के लिए मीठा सोडा की, और सुबह को आप अपना रिजल्ट देखना कि कितना अच्छा चारा खा रहा है मेरा पशु। तो देखिए, अब मैं आपके लिए जानकारी दूंगा कि ज्ञावन पशु के लिए आप क्या खिलाएं जो आपका पशु अच्छे से चारा खाए, अच्छे से भूख लगे, बढ़िया भूख बढ़ेगी। और जब दुधारू पशु होगा, अगर चारा अच्छा खाएगा तो दूध भी अच्छा देगा, अधिक दूध देगा, फैट भी होगी। जब चारा अधिक खाएगा तो दूध कहाँ लेकर जाएगा? अगर उसके शरीर में दूध बनेगा तो कहाँ लेकर जाएगा? दूध आपके लिए ही मिलेगा जब अच्छा चारा खाएगा तो। देखिए, ज्ञावन पशु के लिए आप क्या इस्तेमाल करेंगे। ज्ञावन पशु के लिए आप 50 ग्राम पर डे काला नमक, आप सभी के घर पे उपस्थित होगा, मुझे लगता है ऐसा कि सभी के घर पे होगा। अगर नहीं भी होगा तो ज़्यादा महंगा नहीं आता, मात्र 10 रुपये का आपके लिए बहुत नमक मिल जाएगा, काला नमक। काला नमक 50 ग्राम की डोज आप अपने पशु के लिए शाम को खिलाएं और अगले दिन देखें। अगर 50 ग्राम ना खिला सकें तो 20 से 30 ग्राम अपने पशु के लिए पर डे काले नमक की डोज दें। और अपने पशु के लिए जब डोज देंगे तो उसके अगले दिन 2-1 दिन में जब देखना कि आपका पशु कितना पहले से अच्छा चारा खाता है। जब चारा अच्छा खाएगा तो ताकतवर होगा आपका पशु। जब ताकतवर होगा, अच्छे से खाएगा तो एकदम तंदुरुस्त रहेगा, बीमारी से लड़ सकता है। बीमारी भी अच्छी, जब शरीर अच्छा होता है, तंदुरुस्त होता है, कमजोरी से मुक्त होता है तो आपका पशु भी बीमारी से लड़ने की ताकत रखता है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you, नमस्कार।